हेलो नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Railways Crackers में आपका। फ्रेंड्स, RPF CONSTABLE TRADESMAN बहुत बच्चे अभी निराश होंगे इस बात को लेकर कि सर पेट और पीएमटी का जो डेट है एडमिट कार्ड वो कब तक आएगा, जारी कब तक होगा। यहाँ पर बताया जाए गया है फ्रेंड्स कि ये कब तक आ सकता है और हर एक ग्रुपों की मैं जानकारी दूंगा, आपको ये वीडियो पूरा अंत तक ज़रूर देखना है। और बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो गए हैं कि सर मेरा ऐसा हो रहा है कि मुझ मैंने कौन सा ट्रेड भरा है, मुझे खुद भी नहीं पता कि मैं कौन सा ट्रेड भरा हूँ। तो मैं आपको दिखा दूंगा कि किस प्रकार से आपको चेक करना है कि आपका कौन सा ट्रेड है और आपको मैं बताऊंगा कि कौन आपको किस प्रकार से पेट और पीएमटी की तैयारी करनी है। ऐसे तो मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखा हूँ, लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, इसको समझ लीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले एग्ज़ाम के लिए जो भी एग्ज़ाम होंगे इसके बाद, अभी देखिए पी ए पेट और पीएमटी होगा, उसके बाद ही ट्रेड टेस्ट होगा चालीस नंबर का, उससे पहले आपका पेट और पीएमटी होगा, उसको समझ लीजिएगा फ्रेंड्स कि और इसका एडमिट कार्ड डेट जो है ना कब तक आएगा। ठीक है, फटाफट चलते हैं डेट के ऊपर। और डेट से समझने से पहले आपको मैं बता दूं कुछ जो इम्पोर्टेंट क्वेरीज हैं उसको समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट में। वेबसाइट में आने के बाद यहाँ पर आप देखिए ये चीज़ बार बार दिखा रहा है, जो बच्चे अभी तक चेक नहीं किए हैं अपना रिजल्ट पेट और पीएमटी और प्रिंट एप्लीकेशन अगर चेक नहीं तो यहाँ पर चेक कर सकते हो। और नीचे आइए, स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको वैकेंसीज में क्लिक करने के बाद आपको देखने को यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर हर एक बच्चा जिन्होंने भी तैयारी किया है, देखिए फ्रेंड्स क्वार्टर कैरियर यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा है, इसका मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो बना रखा हूँ। ठीक है, स्वीपर का भी एक वीडियो बना रखा हूँ, वॉशरमैन का नहीं बनाया हूँ, बार्बर का नहीं बनाया हूँ, गार्डनर माली का नहीं बनाया, टेलर का नहीं बनाया, कोबलर का नहीं बनाया हूँ। ठीक है, तो ये सब धीरे धीरे करके आपको मिलते रहेंगे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, सॉरी गार्डनर का भी मैंने बना दिया है। तो जो तीन तीन दो तीन जो ने, मैंने नहीं बनाया उसको आपको धीरे धीरे करके मिल जाएंगे वीडियो, आप टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, आप सिर्फ प्रिपरेशन करते रहिएगा। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्या है, आपकी क्राइटेरिया क्या है। आप बहुत सारे मुझसे बच्चे बोल रहे हैं कि सर मेरा 1994 को जन्म हुआ है, तो यहाँ पर आप जो है ना एज का जो क्राइटेरिया है यहाँ पर आप देख लीजिएगा। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर बताया गया है कांस्टेबल एंसिलरी के लिए कम से कम मैट्रिकुलेशन पास होना होगा आपको, और मिनिमम जो एज है 18 और मैक्सिमम एज 25। तो जो बच्चा 1994 में जिनका जन्म हुआ है तो वो भी ये एग्ज़ाम प्रिपरेशन कर सकते हो, इसके लिए अपियर हो, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तो टेंशन ले, मत लीजिएगा। और अभी जो भी है फिज़िकल मेजरमेंट के लिए आप प्रिपरेशन कर लीजिएगा। मेल और फीमेल के लिए देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर बताया गया है, सारी की सारी जानकारी आपको वेबसाइट में ही मिल जाएगी फिज़िकल मेजरमेंट की। तो फिज़िकल मेजरमेंट को मैंने बता रखा हूँ। और यहाँ पर देखिए friends, for Garhwalis, Gorkhas, Marathas, Dogras, Kumaonis and other category specified by government. यहाँ पर इनके लिए जो हाइट है ना वो 163 मीटर रखी गई है और फीमेल की 155 मीटर रखी गई है। ठीक है, फीमेल को मतलब कुछ भी अनएक्सपेंड नहीं करना है इनके, इन, इनको देखिए यहाँ पर जो छाती है मेल कैटेगरी को एक्सपेंड करके 85 करना है। ठीक है, ओनली फॉर मेल। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ऊपर में लिखा है ओनली फॉर मेल, ठीक है, कुछ नहीं। और यहाँ पर देखिए डेट ऑफ बर्थ दिखाना है फ्रेंड्स आपको, जब भी आपको फिजिकल के लिए अपेयर होना है तो आप अपना कोई डेट मतलब बर्थ सर्टिफिकेट से रिलेटेड कुछ भी लेके जाइए। जैसे आप टेंथ क्वालिफाई किए हो तो उसका एडमिट लेके जाइए। अगर आपने आपके पास आधार है, आधार सर्टिफिकेट, तो आधार का कार्ड लेके जा सकते हो वहाँ पर। नहीं तो कुछ भी पैन कार्ड है या कुछ भी है आप वहाँ पर कैरी कर सकते हो अपने एग्ज़ाम से रिलेटेड। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, ये सब चीज़ें आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगेंगी और ये समझ जाएंगे आप जब इस वेबसाइट में आएंगे। आपको वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर बताया गया है कि candidate must be a citizen of India. यहाँ पर बताया गया है candidate in whose case a certificate of eligibility is necessary may be admitted to the examinations, but the offer of appointment may be given only after the necessary eligibility certificate has been issued to him by the government of India. तो ऐसा कोई कागज़ दिखाइए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा इशू किया गया है। तो ऐसा कोई कागज़ जो आपको टेंथ के एडमिट में मिल जाएगा या रिजल्ट में आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स S S S L C यहाँ पर लिखा है, लेकिन एच एस एल सी होगा और आप इसको एस एस एल सी भी पढ़ सकते हो। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों सेम है। ठीक है, यहाँ पर matric for a recognise board, एक रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपको पास करना होगा और आपको मिनिमम जो एज है एटीन और मैक्सिमम एज ट्वेंटी फाइव दे रखी है। ठीक है फ्रेंड्स, और समझ में आ गया वीडियो समझ में आने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आप प्रिपरेशन करते रहिए फिजिकल के लिए। और पहले भी मैंने बता चुका हूँ फ्रेंड्स कि एक लाख इकतीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है, हर एक ग्रुप मिलाकर। तो ग्रुपों को मिलाकर जितने बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर सेकंड इसकी क्या लिस्ट आएगी क्या, तो ना ही आए तो बेहतर होगा। और आपको मैं बता दूं कि 10 से 15 तारीख के बीच, नहीं तो ये 20 तारीख भी जा सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से 10 से 15 तारीख के बीच ही आपका यहाँ पर पेट और पीएमटी का ADMIT CARD DATE अनाउंस कर दिया जाएगा। और आप ज़रूर हमें बताइएगा, आपको देखने में मैं सहायता कर दूंगा फ्रेंड्स। आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, ताकि मैं आपको जितने भी है ना आगे की जो भी क्राइटेरिया है सबकी सब चीज़ क्राइटेरिया आपको सबसे पहले बता सकूं। ठीक है ना, तो आप क्या करिए, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या डेट ऑफ बर्थ दोनों यहाँ पर लिख दीजिए या रोल नंबर लिख दीजिए। ठीक है ना, जो मांगते हैं वहाँ पर एप्लीकेशन नंबर, एप्लीकेशन को फुलफिल करने के लिए एप्लीकेशन, तब वहाँ पर लॉगिन करने में जो चीज़ मांगते हैं वहाँ पर आपको सिर्फ कमेंट में लिखना है, उसके बाद जो भी काम मैं देख लूँगा। ठीक है, अभी देखिए कुछ भी यहाँ पर अनाउंसमेंट नहीं हुई है, अनाउंसमेंट जैसे होती है उसके लिए भी मैं अलग वीडियो बना दूंगा आपको समझने के लिए। ठीक है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप बस प्रिपरेशन करते रहिए फिजिकल के लिए, उसके लिए आगे के प्रोसेस के लिए तो मैं हूँ ही, टेंशन आपका भाई तो है ही। ठीक है, मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।